दोस्तों 2024 में नया राशन कार्ड अप्लाई करने के लिए सबको राशन कार्ड का मित्र ID मिलना शुरू हो गया है सिर्फ आधार कार्ड से। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप दोस्तों राशन कार्ड के मित्र ID के लिए ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। एक बार दोस्तों आपका Registration हो जाता है, उसके बाद दोस्तों आप अपने मित्र ID से आसानी से किसी का भी राशन कार्ड online apply कर सकते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों आप अपना खुद का भी राशन कार्ड online apply करके बना सकते हैं, या फिर आप कस्टमर्स का जो राशन कार्ड है उसे भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे दोस्तों आप ration card mitra id के लिए ऑनलाइन Registration करेंगे जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों ration card mitra id registration करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर सबसे पहले एस एस यू पी लिखकर आपको सर्च कर लेना है। आपके सामने जो पहला लिंक आएगा S S U P my Aadhaar, इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने माय आधार पोर्टल इस प्रकार से ओपन होके आ जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले नीचे आना है, नीचे एक ऑप्शन दिया है चेक आधार वैलिडिटी, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना आधार नंबर टाइप कर देना है, ठीक है। उसके बाद कैप्चा कोड को यहाँ पर टाइप करना है, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बस आपको ये चेक करना है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या फिर नहीं, क्योंकि दोस्तों ration card Mitra ID registration करने के लिए आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना जरूरी है, ठीक है। तो अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा तो आसानी से आप ये चीज़ कर पाएंगे ओटीपी से, ठीक है। अब Registration करने के लिए आपको करना क्या है, ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है कॉमन Registration फैसिलिटी, आप देख सकते हैं ये लिखकर आपको सर्च करना है। पहला लिंक आ जाता है पब्लिक लॉगिन, तो इसी लिंक के ऊपर आपको जो है क्लिक करना होगा। जैसे आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे इस प्रकार से national food security portal open हो जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तीन अलग-अलग साइन इन करने का ऑप्शन दिया है, लेकिन हमें सबसे पहले Registration करना होगा। तो Registration करने के लिए यहाँ पर दिया है new user sign up here, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फॉर्म को दोस्तों आपको भरना है, जिसमें सबसे पहले आपका जो फर्स्ट नेम है दोस्तों वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है अपने आधार कार्ड वाला, ठीक है। उसके बाद जो आपका सरनेम है उसे यहाँ पर टाइप करना है, सरनेम नहीं है छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है। और यहाँ पर आपको अपना एक लॉगिन ID बनाना है कुछ इस प्रकार से। लॉगिन ID टाइप करने के बाद आपको चेक करना है कि ये अवेलेबल है या फिर नहीं। यहाँ पर ग्रीन टिक आता है, मतलब ये आपके लिए अवेलेबल है। इसी से दोस्तों आपको लॉगिन करना होगा, तो इसे याद रखना, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड सेट कर लेना है, जो भी पासवर्ड रखना है यहाँ पर कंफर्म कर लेना है पासवर्ड को डालकर। उसके बाद नीचे यहाँ पर दोस्तों आपको अपना आधार नंबर टाइप करना है, ठीक है।
आधार कार्ड से जो लिंक है मोबाइल नंबर उसे यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर एक ईमेल ID आपको टाइप कर लेना है। इस साइड आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार से यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना तहसील सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद विलेज एंड टाउन का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जिसके बाद जो आपका एड्रेस है यहाँ पर आप टाइप करेंगे। पहले लाइन में एड्रेस नहीं आ रहा है तो जो एड्रेस है उसे दूसरी लाइन में भी यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पिन कोड टाइप कर लेना है, जो भी आपका पिन कोड है। कैप्चा कोड को सॉल्व करके यहाँ पर टाइप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से नीचे आना है, दोनों चेक बॉक्स पे क्लिक करके आपको यहाँ पर कंसेंट देना है। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसे डालकर आपको ओके करना है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर जो है ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ओके करने के बाद अब आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है, अब आपको लॉगिन करना है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिया है I already have membership, तो इसी वाले ऑप्शन पर आपको जो है क्लिक करना है। आपके सामने लॉगिन पेज आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप चाहिए तो अपने आधार ओटीपी से भी लॉगिन कर सकते हैं। तीन ऑप्शन दिया लॉगिन करने का, आधार ओटीपी दिया है और उसके बाद जो आपने लॉगिन ID बनाया है उससे, ठीक है। तो हम लॉगिन ID से ही लॉगिन करने वाले हैं। तो यहाँ पर सिंपली अपना लॉगिन ID टाइप करना है जो भी आपने बनाया था। उसके बाद दोस्तों जो आपने पासवर्ड सेट किया था उसे आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद कैप्चा कोड को यहाँ पर टाइप करना है। साइन इन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप साइन इन करते हैं यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब आपको कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने दोस्तों स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, किस स्टेट का आपको राशन कार्ड अप्लाई करना है उसे सेलेक्ट करके आपको सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे यहाँ पर new ration card application open होके आ जाता है। टोटल सात स्टेप में दोस्तों आपको फॉर्म भरकर सबमिट करना होता है। फ्रंट पेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर फोटो एंड जो बाकी डिटेल है वो सब यहाँ पर डालना होगा। लास्ट में आपको फिनिश का ऑप्शन मिलता है। जैसे आप फिनिश में यानी कि सबमिट कर देते हैं उसके बाद आपका राशन कार्ड ऑनलाइन अप्लाई हो जाता है। आपको बता दूं दोस्तों यहाँ से राशन कार्ड कैसे अप्लाई करते हैं, इस पर मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखा है, पूरा फॉर्म भरकर दिखाया है। तो अगर आपको यहाँ पर समझ में ना आए तो उस वीडियो को देखकर आसानी से आप फॉर्म भरकर अप्लाई कर सकते हैं। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप राशन कार्ड mitra ID के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आसानी से किसी का भी राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ तक कि खुद का भी राशन कार्ड बना सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।